गुरु ऐसे विनय दे दे गुलगान करूं तेरा इस बालख के सर पे गुरु हाथ रहे तेरा गुरु ऐसे विनय दे दे गुलगान करूं तेरा इस बालख तेउ बेद गुलगान तेरा इस बालख के ड़ी देद गुलगान करूं तेरा आतम भावन भावतां जिवल्हे के वड़ गना नरे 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 आतम भावन भावन भावतां जिवल्हे के वड़ गना नरे वन्दे तद गुण लब्दये अग्ञानत्य मिरां धानां गिनानां जनिशलाकया चक्षुरुन मेलितम्येन तस्मैश्री गुरवे नमः परात्पर गुरवे नमः परंप्राचार्य गुरवे नमः परंगुरवे नमो नमः मंगल मय मंगल करन वेतराग वेगन्यान नमो ताहि जाते भाये अरेहं आदीमा आओ श्री परिष्ण महापर्व तेनो छथो दिवस आजे स्वाध्यायमा तत्व चिंतनमा आपने वैराग्य वर्धक एवा श्री पद्मनंदी पंच विन्षती एतले आम तो 26 छे पड़ नामा पीशे 26 नानाना प्रक्रणों नूं कलेक्शन पद्मनंदी पंच विन्षती पद्मनंदी आचारी देवनूं नाम छे एवा थोड़ा उत्तम प्रक्रणों नूं संग्रह समूह कलेक्शन कंपाईलेशन नथे पोते ओथर पोते चे ने तो संपादित एम केवाई पड़ा तो आलेखी जे एमना आत्मा माथी जे भावो एमने अनुभव्या ते भावो ते लेखी निमा शब्द रूपे आया एवा बदी एवा महा पुरुषोनी अलवकिक शक्ती होई शे श्री आत्मसी दिशास्त्र में आपने कहीं के कोई क्रियाजड थाई रहा शुष्क ज्ञानमा कोई माने मार्ग मोक्षनों करुणा उपजिये जोई अने आगलपची केशे के विचारवा आत्मा थीने भाख्यो अत्र अगोप्य हुँ शास्त्र लखों छुँ एवी करता बुद्धी गिन्यानियोंने होती नथी ये बात आपने परंदियो से पंडिक जिये कहे लिए के समय सार नी आत्मख्याती नामनी टीका पूरी थाई पछी तेमने की दू? के पोत पोतानी शक्ती थी शब्दो सैयोजित थया एमा थी वाक्यों थया एमा थी प्रक्रणों गध्य पज्यरू कलश वगेर थया एमा थी आ आत्मख्याती नामनी टीका बनी आत्मा माज रहवानी जनी भावना छे एवा अम्रुचंद्रनू आमा कई करतव्य नथी आपने तो कई नथी करता तो या अखोदियो इस करिये चे के हुँ मोट्रों मैं आट्लू करू जो मैं आट्ला लोकोनू करू आट्लू काम करू जे बहुझ महान पुरुष्यों चे एक एचे तो परिशन मा आपने चारे बाजू थी आराधना करवानी जे भक्ती पन करवानी गिनानारजन पन करवानू वैराग्य पनमधारवानो नियम्वरत पन लेवाना अंदर मा भावना पन करवानी ग्रोध वगेरे निन्दा नहीं करवानी कोई ना विशे खोटा विचारों नहीं लाववाना आवी जायतो तरत क्यों वगवान मारी भूल थेगे हमना भाई श्रीम्मणी भाई आपने कहूं के त्रणे नी आपने गुण प्रमोध करिये तेमनी पूजा करिये तेमनी वयावर्च करिये एक क्लासिकली की देमने उपलक्ष थी गुणवान पुरुशोनी पण परमातमानी सद्गुरुनी अने सद्धरमत्वा सट्शास्त्रुनी तो आपने पूजा भक्ती करिये तेमनी पण ते उपरान पण जे विनै बगिरे करवाना चे एमा गुणियल जनो नो खास आ काले उमिरो करवो कारण के भगवान नधी जे सत्पुरुशों छे ने उळखवानी शक्ती पण थोड़ा नीच तो जाथी सारू मले जाथी रूडू मले जा घणा गुणोंनो समूद देखाए एवी व्यक्तियों तेमनो पण आपने विनै करूँ तो बोल गिरे चे बोलो साथ गुण थिंभरे ला गुण जन देखि हैयो मारो न्रोत्य करे ते संतोना चरण कमलमा मुझज जीवननू अर्ग्य वहे ते संतो ना चरन कमलमा मुझ जीवननु अरग्य वहे गुण प्रमोध अतिशय रहे रहे अंतर मुख योग प्राप्ति श्री सद्य गुरु वड़े जिन दर्शन अनुयो शिष्टाचार थी आपने कि तमारों स्वाध्याई बहुँ सारों हो तो तमें भक्ति बहुँ सारी करा दिए तमें आप बहुँ सारू करिए कि शिष्टाचार थी कहिए तो आपने लाप अलपज दे परन्तु जो एने सारू जानी हूँ तो आपने पड़ ए बाबत मा थोड़ो प्रयत्न करिए तो आपने अंतर थी करिए तो आपने अंतर थी करिए ज़े चारे बाज जो थी आराधना करवानी छे एकज साधन करी अने आपने संतुष्ट थाई जई जई तो ए भगवाननो मार्ग न थे निश्चय वानी सामली साधन त्यजवान भोवच जई निश्चय राखी लक्षमा साधन करवान जे जे गिनानी बगवन तो ये आपने आजन्या आपी छे ते ते आपने पाड़वानों समझीने प्रयत्न करवो जोई अभ्यास करवो जोई पुरुशार करवो जोई प्रयत्न करवो जोई प्रमाद छोड़ी ने तेमा लागवो जोई समय पन लगावो शक्ती पन लगावी रूची पन लगावी औने समझन पन लगावी आ तेरे विशे अनित्य पंचाशत नामनों प्रक्रण छे एतले वाईराज्यनी मुख्यत आथे आ तेरे प्रस्तुती छे तो वाईराज्यनी मुख्यत आजे यहनों अर्थ हैं नहीं कि गिन्यान नहीं अथ्वा भक्ती नहीं अथ्वा तौप नहीं अथ्वा नीयम्रत नहीं एक वस्तु जारे मुख्य होए त्यारे बिजी वस्तु गवणallas तम्हे पन तरण चार बाड़को होए तो बद्दा ने साथे नवड़ा भी न शकुँँ जारे एक ने नवड़ा होता होए त्यारे बिजाने के बहला हमने 20 मिनिट मा पतनी जाने पर जी तार वार हो मुख्य गौण, मुख्य गौण, मुख्य गौण, पड़ंदर मा भाव जेजे साधन श्री सद्गुरु देवे बताव्या छे ते मारे समझवा छे तेनो भाव मारा रदै मा अंतरगत करवो छे ते प्रत्य अपूर्व श्रद्धा लाववी छे अने ते मार्गे जबूँ छे आजे सात्मो श्रोक छे विशय एनो एचे एटले थोडुक रिपिटीशन धावानू परंतु पुनरुक्ति ते मोक्ष मार्ग मा दोश्न दे पण सद्गुर्ण छे पुनरुक्ति ये मोक्ष मार्ग मा दोश्न दे भगवान महावीर के महांस आचारियो संतो दर्रोज आत्मानु ध्यान करें दर्रोज परमात्मानु ध्यान ते दर्रोज परमात्मानु ध्यान करें दर्रोज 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 करें अट्मा उध्यान करवाँ, बार भावना भावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावा अतिन्द्रीय अलवकिक आनन्द तेमना तेवो अनुभावें छे अने आगामी अनन्त काल सुधी अनुभाववाना आवी अलवकिक शक्ती जैमा रही छे एवु आपनु बूल स्वरूप छे एक दम बैस्तू न थे आपना अनादीना संस्कारो विपरीच शरीर मारू दुन्यानी वस्तूओ मारे मारू बदा सन्मान करो मारू कोई अपमान करो नहीं मन जम्वानो टाइम धायले बद्धाय मारे जे वस्तूओ जे अजर करी देवि इव बदू अनादी काल नो एवो न्यानिक जवाई अमना अजबाई श्रीप आदेडी मनिवाई आपने कहो कि वहीं समता राखवो समतानो अभ्यास करवो सर्वसमय समतानो अभ्यास करवो यह मने पंखाम ताकल आपने यह प्रमान बाकी नी वस्तूपर समझी ले ले तो शोक गरिकालनो विशाईत वहीनों चे आपनने उपियोगी अने गमती वस्तूप चाहे सजीव होई के नरिजीव होई यह जतीरे यहनों वियोग थी जाए तो शोक न करवो कारण के शोक करवा थी यह पाछी मलती नथी बढ़ चिंता नहीं करता चिंतन करू चिंता घटाडो अने चिंतन वधाव यह आलेले वाणाज ध्यान आवशाणे चिंता घटाडो अने चिंतन वधाव चिंतन एटले आत्मानों विकास थाई एवा विचारों चिंतन एटले आत्मानों आपनों आपना समस्त व्यक्तित्वनों सर्वतों मुखी विकास थाई एवा सु विचारों एवा सारा विचारों तत्व विचारों एतला हमाटे विचार शब्द आत्मसिद्धिमा पंदर के सत्तर बार प्रयोजित करें उजे कर विचार तो पांदर वाज्या प्रगटे सु विचारना त्या प्रगटे निजग्यान जे ग्याने एक्षय मोह थै पामे पद निरवान आपने थाई जाईचे करें चिंता पंद तरत क्या समाधान करूँ गिनानी भगवन्तों ना वचन थी गिनानी भगवन्तों ना सत्संग थी सत्षास्त्र नो अध्येन करवा थे येनु समाधान करूँ चिंता ने लंबावी नहीं और चिंतन ने लंबावी लंबावी और पछिछिले चिंतक मा येनु अंतरभुत पणू करवानुचे अंतरगत पणू करवानुचे चिंतन, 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 पहलु चिंतन दो यहां हो छे, पण ये चिंतन गौण चे, पछिए अईनु चिंतन चे, भावात्मक, एक हरु चिंतन चे, भाव जुडायों नो होई तो एकला विचार न चाले ये विचार करवानी शक्ति साचा विचार करवानी शक्ति पोते सत्तात्यता प्रगड करे तोज साचा भाव आवी शके साचा इवाव का भाव कहा है भावे जिन्वर पूजिये भावे दीजे दान भावे भाव ना भाविये भावे गिनान गुणनी मुख्यता आत्मानी परिनतीश इल्डा आत्मानी परियाए अवस्था नवशनावशनावशना बंने जो ही है सुविचारों पण करवा जोए औने सारी भावना उपण भावी जोए योई बार भावना ने चार भावना ने विचार नती गई तो अई आगल ये बार भावनाने भुर्द्धि थाए ये माटेनु आगल नो श्लोक सात्मो नंबर चे मुळ श्लोक उदेति पाता यरविर्य था तथा शरीर मेतन ननुसर्वदेहिनाम स्वकालमा साध्यनिजे पिसंस्थिते करोतिक हशो कमतह प्रबुद्ध दे शाणा पुरुष्णी डाया पुरुष्णी व्याख्या करेज भगवान प्रबुद्ध दे प्रबुद्ध माज आभी ग्यू तोय पड़ फरीदी रीपीट करेज प्रबुद्ध प्रबुद्ध प्रवेटले प्रकुरुष्ट बुद्धनू बुद्ध धातुनू भुद्ध कुद बुद्ध प्रबुद्ध अन्ने पाच्चु वड़ी पाच्चु देह एम एवा धीमान पुरुष, बुद्धिमान, सुबुद्धिमान पुरुष, एक एवा पुरुष जम सुर्यों नो उदै अस्त थवा माटे थाए छे, ते विज रिते निश्चे इती समस्त प्राणियों नुँ आ शरीर पन्नष्ट थवाने माटे उत्पन थाए छे आलोचना पाट माश्चू बूलिये छे, वरस दिना की गाठ को उत्सव गाए मजाए, मूरख नर समझे नहीं, वरस गाठ को जाए अत्यार तो बहुच फेशन चाली चे, आपणा घरमा आपणू चाले नहीं हमें, छोक्राओ बर्ट्डे नुँ मंगाणूने केक बनावेने बदू केट नुँ बदू करे आपणे केमने रोकिन शक्ये पड़िमनी हूँ के वो, समझावब आपणे क्लासिकल केक ना लवाए, गुनिया मजे बदी केक मने चे तो इन्डा न रस्मर कर बने नहीं, तो नक्की कर भूजुए कोई पण वस्तु आपणे करिये तो एनी पाछण नो आशय समझ वोजुए, एनी पाछण नो अभिप्राई, एनी पाछण आपणे शूधिये राखिये छिये ऊग्योत ऐतो अस्त थवानो, जन्मयोत तो जरूर जवानो, पकड भूगि बे ये पढ़वू बोलता उग्यों ते तो अस्त थवानों और जन्मियों ते तो जरूर जवानों एमा कोई पड़ अप्पाद नदे भगवान पड़ अप्पाद नदे किसे भगवान पड़ मरी जाए कि भगवान मरी जाए एतले एनना देहनों वियोगता है पड़ भगवान मरता न थे, कारण के भगवान तो मिर्वान दवन करेजे. कि भगवान मरी जाए पछी शुदा है? कई ने? भगवान मरी जाए पछी एमने बीजो देधारण करवो पड़तों न थे, अने तेमना बद्धा आत्मा आक्थो प्रहट थी आई है. इतले अनंत आ अनन्त सहीत तो के वानों बुद्धों छे के आपने अम्मेशन एवुद लागे मोहनों आवो प्रभाव चे तामे बदा मरी यह पड़ हूं के मर्तों हो जो हूं तो साइट वरश्ण थे अपड़ में तो गोड़ी एक के लिदी न दे जो साइब मरू शरीट के उताम बाजे कुरुपाण देना के भरी वावस्था मां पण जे शरीर अनित्य छे ते विशे आ प्रकार नूं खोटू चिंतन करवों ते योग्य नहीं मोहनी अस्तर चे दारूड योजे छे यह एमज खरेखर मान तो होई छे जारे इत नशामा होई ते आरे के हूँ दुनिया नो बाद्शा जो एटले नूं सबकॉंशिस माइन उपर आवी ने कहे जे माए दुनिया का बाद्शा हो एक खरेखर ते वोगत यह वो माना चे कि पति यह थी दुनिया नो बाद्शा थाई गयो आपने मान निये जे कि आ बदू मारू जे आ बदू मारू जे आ हुँ कवते ठाय अने हुँ करूते आ बदाय कर भुज जोई यह पदू गणू शरीरे पड़ एप्रमान करूब जोई पड़े उन्हों थरू तार तो काला व पहला तो तू चाल तो तो त्यारे धरती दुरूज ती ती हवे तू दुरूजे छे अन्ने धरती स्थीर जे वो शरीरनो स्वभाव जे भाई ये भाई शरीरनो स्वभाव जे माटे आचारिय गिन्यानी धर्मात्मा संतो आपन ने कह जे राग द्वेश अग न्यान ये मूल कर्म ने ग्रंथ थाय निबूति जेहति तेज मोहन मोक्षनो पन्थ एकदम निबूति न थाय एकदम निबूति थते न थी पहले दी जेने तयारी न करियो एने घणा प्रॉब्लेम थाय जो आईएस ओफिसर होई ने सीनियर आईएस ओफिसर येने इतली बदी टेव पड़ी की होई के जारे रिटायर थे याँ पछी उत्रो अमलदार कॉड़ी नो एभी एक एवत छे ने हैं आ बटन दबावे तो आप ये आवे आप ये आवे आजातनों पेलो पट्टा वाड़ होगा आवाजू पेलो सिनियर क्लार का आवाजू जुनो क्लार का ले जरह घरमा एने रहवान उताय जारे एने बहु के कई ब जरह थे बाटेन दबावे तो कोई नो आ रहा है अवे तो नेमा मादन जमाना थे छोक्रा उने केल यह तो छोक्रा तो बगया इमने गहर होई लगन-बगन थेह जा होई तो एक दम अपसेट, एकलों बदो अपसेट, घणाने तो साइकोपेट थे जाए जाए जाए, गांडा जिमा थे जाए, पच्चास वर्ष थाए इटले मोडा मा मोडा रिटायर्मेंट नी तैयारी सु नियोजित पणे संत पुरुष्णे पूछी ने करवी, आतो मोडा मोडा इ करेतों उत्तम कारिया थाह प्रैक दरेकने अवा पुन्यनव वद नतीन आगला भवनी अभी आराधना पन होते तो भगवान झाले लोडर्ट रखार से, आचारी उद चाहर जारेत से धाए हैowा जार्थी जाग्यां तायर्थ सवाभ, जार्थी जार्थी भार्थी सवा, ज इसेंशियल पॉम्पोनेंट अफ एन एनलाइटेंड सोर्ण शावकना एक्विस्प गुणोमा पण एक हुँच दिर्गद्रिष्टिवान दिर्गद्रिष्टिवान अत्यारनी बात नथी विचारतो, कालनी बात पण विचारतो, पण विचारेचे करो पोते जाने जे कि शरीर घर्डू थाई जशे आँखे देखा शे नहीं, काने संबडा शे नहीं, चला शे नहीं तो ते वखते अत्यार्थी त्यार करीने भगवान अने संतों नी वाणी मोढे करी लेवी ते वखते दिक्रा कहे के पापा लओ भगवान तो फोटो देखाई जी के देखा तो नथी भीला मंदीरे लई जाए, उपाड सारा दिक्रा होए तो, मंदीर पढ़ लई जाए, पर भगवान देखाई और भगवान दर्शन नहीं था, काने के आँखों, नथी ते वगत बहु मुझोड थर्शे आपने माते अत्यर्थी भगवान नी छबी शूंबोली जेशन दर्रोज, मेरा मस्तक आपके चरणकमल में, आपके चरणकमल मेरे रदैकमल में, अखंड अपने संस्थावीद रहे, संस्थावीद रहे, कि दो सामाई ने कि गोवेने घूटे चे, सत्पुरुषों का मेरी चित्त स्मूर्थी के पड़ पर टंकोत किर्णवत सदोद जयवंद रहो, जयवंद रहो, जयवंद रहो, ती सो वेरी इंपोर्टेंट, इतले पर बुढ़े, आँख मारे उघणे ने राज प्रभु देखो, पड़ ते वखते तो आँखो उघण तो देखा शे ने, अंदर मां मुख्या आशे तो देखा शे, अंदर मां स्थापित करे आशे परमात्माने, सद्गुरु ने, एमनी दिव्यवाणी ने, तो थोड़ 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 चिंतन नू अवलम्बन रहे शे, तो जे सूर्य उदे थर्यों छे, ये अस्त थवानों छे, एम आशेरी नष्ट थवाने माटे उत्पन्थाई से, आँ मुख्य दुखना हेतु कुरुपळ देव गया से, जन्म जराने मृत्यू मुख्य दुखना हेतु कारण तेना बेक हैं राग द्वेश अन हेतु, तो पची काल पामीने पोतानों कोई बंधु वगेरेनू मरणत्फ कयों बुद्धिवान मनुष्य तेने माटे शोग करें, आतो आचारिय जे हैं, आमाने जो सम्निजवाओं तो सम्झी ले हैं, कि आपनने मोट्र उपालम भापें, साधी भाषा में मोट्रा म मोटी गाड़ देदी, जे मनुख्य पोक मुख्य जे, आचारि बग्वान उपा Be prepared for the future, unfavorable circumstances, mentally, mentally, सुखनी वैख्या आपन ने पढ़ने जी ये पांच ने च्छ दिवा सम्झा ले हैं, पस्चात अद्दुखते सुखना हैं माटे कैजे, पोताना कोई बंदुव गेर्णू, बंदुव गेरे एकले, कोई पन सगावाला, कोई पन मित्र, कोई पन आपनने उपकारी, उपियोगी एवा, महापुरुष एमने विशे, कयो बुद्धिमान मनुषे तेने माटे शोक करे, हमना जे वाद गवतम स्वामी ने करी, ये कथानू योग थी कही जे, इतले कथानू योग थी समझवी तो ये ने समझवा माटे तो मोटी गणी बदी पात्रता जोई है, कि गवतम स्वामी के एमेमेम करीने रडे इवु न करे, ये भगवान याद आवेगा, रहे, भगवान, भगवान ये वो मोटे थी पोक मुकी ने रुवे तो तो मुनी नो हो आए, पड़ समझवान, कि अभ्यासना संसकार मुनी महराज ने पौन कष्ट आपेश है, अक्म से समधिश्य तक निगाथ आज़े पूर्व कर्म संसकार थी, जो मुनी ने तनमा प्रेम थाए, तो आत्मा ने शाश्वत ने याद करवो, तो ती प्रेम एतले कि त्या रागना आर्थ माँचे श्रमी जशे आपने यह विचारता हो यह, कि साहिब अमना तो माने कहीं बदू जयम छे तेम चाल शे, पड़े पर जिमाने बहुत थाशे, मोटों रोग थाशे ने, तो भगवन खुब याद करे शे, खुब याद करे शे, ना थाई शे मुर्त्यूनो समय ते जीवन नो सरवाणों चे, मुर्त्यूनो समय ते जीवन नो सरवाणों चे, हाथे करेला है यह वाख्षे, माटे यहूं न विचारू यहूं धर्मात्मा प्रतिगनाव पुर्वक अंतरमा निर्धार करीने परमात्मा ने एमा प्रार्थना करवान गए छोने आ छोने आदर्दवदे हूं मात नहें मागों वली छिल्ला श्वास सुधे हूं धर्म नहीं प्यागों रहे भाव समाधीनों इवु इंत बल देजे मारी भक्ति जो साची होई तो आटलू बल देजे मारी भक्ति जो साची होई तो आटलू बल देजे इतलो निश्य जय जय आत्ममा वली छिल्ला श्वास सुधे हूं धर्म नहीं त्यागों बजन बोलता तो बोलिजे मारी नाड तमारे हाथे हरी संभाल जोरे मुझने पोता नो जानीने प्रभुपद पाल जोरे मारी पड़ पहले ती कि दुन दी एक नाड डाक्ट ना आत्मा चे विजिद्धिक्रा ना आत्मा चे तो बगवान के बाहे बगवन हूं काम चे तो बोलतो तो ने के मारी नाड तमारे हाथे समजन वगर भाव भासन वगर अग्ञान पुर्वक मिकेनिकली लोक धर्म थी शिष्टाचार थी मात्र बाहे रिते बोले तो अर्थ सर्षे भगवान महवीरे महान आचार्यों जीवन जिव्वानी पड़ कड़ा बतावी जे और जीवन छोडवानी पड़ कड़ा बतावी जीवन एकले दे जीवन छुड़तों दे जीवन तो शाष्वत जे एकला बतावी जे अल्लोव किकला बतावी जे पड़ एमाटे घणी तैयारी जोई एकला माटे बगवाने एने केटला मूँ भुक्यू देनों मादे गुरुहस्त नूँ शावक नूँ केटला मूँ व्रत मूँ क्यू सारी रिते मर्वानी कड़ा तेर मूँ बार नो थोड़ो थोड़ो अभ्यास करयो होई तो तेर मूँ आवे करोड़ पती शूपड मारी पासे लाख रूपिया न दे ले लाख नी संपत्ती न दे तो यह उनो होई करोड़ पती होई बले लाख रोकड़ा नो होई पड़ संपत्ती तो होई तो अज तू करोड़ पती इनके मैं कही अभ्यास करें नथी, मैं कही बार वसन भावनापन नथी करें, तो तेर मूनों आ रहे हैं भगवाने पड़ रत्नकरणशाव का चार्मा उन्हों छेलू वर्णन करें उचे, यह वर्णन छेलू करें उचे, अभ्यास यो खास माचवाजे हुचे अभ्यास यो ये खास माचवाजे हुचे, रत्नकरणशाव का चार्मा एवस्तू लिदे लिशे अहिना लई गया लागया शे, पांच के छवगा आथा हो लिदे जे, पांच हर दे, अत्तीशाई सुन्दर रिते करें उचे, आचारे महराजे अहिना ये उपालंब दिदोने, ये तिया पांच उपालंब देशे हे जीव, तू मोटो धर्मात्मा थयो, तू मोटो गिन्यानी थयो, तू मोटो जे पन कई मोटी पद्वी तने समाज मा के लोक मा मली, पांड जो तारू मराण शांत भाव थी नथाई, अथा मृत्यू वक्रते तने बहूज एवा आर्तरवद्र ना परिणाम, ये तले वो खोटा भावो थाई, तो ते तू धर्मात्मा नथी, आचरी डरतां दे आपड़ा थी, ये वो कोशो, त्या पोता ने नथी मुख्या, सर्भग्न भगवान ने मुख्या चे, शब्द पड़े वो मुख्यों चे, ले खास माच वो, के सर्भग्न भगवान आम कहे चे, सर्भग्न भगवान आप्रमाने कहे चे, गाथा चालू धाई ये, श्लोक नमबर, एक सोने बावीस थी, अत्यार आव विशाई नथी आपड़े, मात्र आ उपालंब जे आप्यों, ए आचारी देवया आपड़े लोचे, ए विशाई चे, जो आपने जीवता जीवता सारा भाव नहीं करया हो, येनों सारो अभ्यास नहीं करया हो, येना द्रण संस्कार नहीं करया हो, तो मृत्यू अने वेदना वकते ए बदा संस्कार उड़ी जशे, सुपर्फुश्यल शर्गों, माते कि दो ये टंकोत किर्णवत सदो दी जैवंत्रों, कंडार वाजोई है, आत्मा मा अपना रधै मा आपना भाव मा भगवानने कंडार वाजो, सद्गुरुने कंडार वाजो, येमनी वाणीने कंडार विजू, अने येमनी वाणीनों सार, ते चैतन्य भगवान आत्मा से, शुद्ध बुद्ध चैतन्य गन्स्वयम जोति सुगधाम, विजू कहीए केटनू कर विचार तो पाम, विचार एक वार, बेवार, पांच वार, पचेस वार नदी करवानों, आत्मानों विचार तो आगड़ उपर आवे, पहला तो सामने शावगने दो, घड़ी घड़ी पलपल सदा, प्रभु सुमिरन को चाव, नर्भव सफलों जो करे, दानशील तपभाव, इतला मने आपड़ अग्यारवार, एक विस्वार, के एक त्रिस्वार, परमात्मानों भाव, पुर्वक्स, मरण करमानों, अभ्यास पन करवो जो ये, नियम पनापो जो जो ये, एक पछी विस्तारती समझो, संतो पासिती समझो, ये सर्वग्रशत दुबाप लोजे, एक सोने ओगंत्रिस्मी गाथाचे, ये त्यानी बाची लेवी, थानके विश्य आपड़ो उत्तेर, एक सोने ओगंत्रिस्मी गुजिलाती वाची जो जुझू, जिव्वानी तथा मरण नी आकांक्षा करवी, भय करवो मित्रों ने याद करवा, अने आगामी भववां भोगों नी इच्छा करवी, ये पाँच सल्लेखनाना अतिचारों छे, एम जिनेंद्र भगवान द्वारा कहवामा आविऊं छे, कौने कहँं छे, जिनेंद्र भगवाने, सरवग्न भगवाने कहँं, हुँ कहतो, आचार्य तो अम्मेशा ये प्रमाने, ये मनी ये अलवकिक सहज विनैनी कड़ा, तो जे मनुष्य शोक करे छे, तेने आचार्य भगवान बुद्धिमान कहता नथी, एतले के शुम कहँं छे, ये समझीलेवानों, मुर्ख छे, पोतानू हीत जानतों नथी, अत्यारे बिजाने हेरान करे छे, पड़ पोते आगलू पर घणू हेरान थवानों, छे, आपने आपनी शक्ति प्रमणे करी शेक्किये, आपने केवां मुटा मुनी नथी, कि आपने बदू सहन करे, पड़ थोड़िक सम्ता, थोड़िक शान्ती, परमात्मानुस्मरण, ये प्रमणे आपने सारा भाव राखी शेक्ये, आगल करशे, भवंति व्रुक्षे शुपतंति नोनं, पत्राणी पुष्पाणी फलानी अद्वत, कुलेशुत अद्वत पुरुषा किमत्र, हर्षेन शोकेन च सन्मती नाम। सारी बुद्धी वालों कयो पुरुष्छे के जे आवु करशे, पुझ्जिपात स्वामीनी आगाता चे, इश्टोक देश मा। जेवी रिते संध्याकाणना समय जुदी जुदी दिशाओ मां थे पक्षियों आवे छे, अने एक वुरुक्ष उपर रात्ती वासों वसे छे, परन्तु पाची सवार्थता बदा जुदी जुदी दिशाओ मां उड़ी जाए छे। तेवी रिते, आ जिवन मां, आपना घर मां, कुटुम्ब मां, सैयोगों मां, आपन दे कोई आत्माओ, पती, पत्नी, मा, बाप, दिक्रा, दिक्री, मामा, काका, काकी, फोई, फुआ, रुपे, मित्र, रुपे, के दुश्मन, रुपे, सैयोग मां आया जे, परन्तु कोई थशे ती, उसमाई बधाय, चाल्या जशे, एमा कोई रोकी शक्षे नहीं, मैंने उव्यक पद गवड़ावेच, जीलिये, जीवतु शाने फरेचे गुमानमा, तारे रहवु भड़ा नामकानमा, तारे रहवु भड़ा नामकानमा, जीवतु शाने फरेचे गुमानमा, तारे रहवु भड़ा नामकानमा, कुरुपाळु देवे, सोड वर्षने पांच महिने पहला नवकाल मूखे खोई ने करी ने बुग गड़ो विस्तार करेंशा, महरा तो महरा जीवनी बातर नदी गरी, त्या तो छो खंड ना दिराजने, राया दिराजने, मुटा मुटा दुनिया ना बगा मुटा पुरुशोनी बात करेंशे, छेली कड़ी को मनचे, जन जानिये, मन मानिये, नवकाल मूखे, जन जानिये, मन मानिये, नवकाल मूखे, आटली सत्तर वर्षनी उमर पहला आउँ, अलोग की गिनान ने वैराग्या, आर्या, एक सुच में छे क्या आगला भवनू मोटू बात हो, मोक्ष माणा वगेरे लखाया, त्यारे सोब इद्वान भेगा था, तो अपन एक मोक्ष माणा न लखी शे था, एवी सोल वर्षने पांच महिने, आत्मानू नित्यत्व सुच में छे, माटाई याँचा रेक्या छे, के जे वीरिते वुरुक्षो माँ पत्र, पुष्प अने फळुपन थाये छे, अने ते वो समय आनूसार निश्चय थी पड़े पणचे, ते वीरिते कूलो, एटले कुटुम, माँ जे पुरुष उत्पन थाये छे, ते वो मरे पणचे, तो पची धिमाद मनुष्यों ने ते उत्पन थता हर्ष औने मरता शोक शामाटे थवो जोईए, न थवो जोईए, न थवो जोईए, अम्मोटा पुरुष्य छे, एकले ये तो ये उत्सर्ग मागत बतावे ने, आपने तो थोड़ो हर्ष थाये आई, अन थोड़ो शोक पने नर्मा मानुष्य का करवा जिवो नथी आमारी भूल छे, आ चिंता ते मने आगामी दुखनू कारण छे माटे हूं सावधान रहिने प्रभु ने प्रारतना करू, प्रभु मने शक्ति आपो, प्रभु मने भक्ति आपो, कि हूं सम्तार आखो, हे प्रभु हूं सम्ता अपने आओ के छेली वक्यत याद नौ आवे दिर्गकार सुधी यथार्थ बोधनो परीचय करवाथी बोध बीजनी प्राप्ति होज अने सत्संग आपने परीशन मां चार पांच निवस करी काम नौ आवे 856 मां तेमा पन आकालना जिवोने ते बढ़नी द्रडचाप पड़िजवा अर्थे अनेक अंत्रायो जोवा मां आवे जे जेथी करिने तथारूप जिगनासों वृत्ति है दिर्गकार परियंद ते सत्समागम उपासवानी आवश्यता रहे सत्संग मां जिन बहस हुए कि सत्संग न दिये तो एक सारी चेश्ट आज है सत्संग मां सत्संग करूछू एने माटे प्री रिक्विजिट जोई प्री रिक्विजिट मिना कोई कारिया ना था शीरो बना हुँँँँँट लोट बोटनी के जरू न थी घीनी जरू न थी गौण न थी गौण न थी मोडन पद्धतिया मारे भी थाई जे जे हात मा वस्तुआ आप शे भेगे करी शीरो बनी जर्शे निष्चे मा भेदन पड़े भगवान रुष्वब देवने भगवान राम हता त्यारे पन शीरो ते लोट घी अने गळपन नो था तो अने अत्यारे पने न थे तमारे भुम्वाई मा साइब पैट्रोल अने चान अने अवद भेगू करी नम शीरो बना जिए तमें बहु मोटा मानस चो एकले हमारा जे वो लोट गवनों न थी वापर दा परी मगनी दालो लोट वापर ज़ए कई मादोने पर ये लोट तो मुटा मानस हो किना हमें आओ लोट आओ शीरो न बना ये वापर मगनी दालो शीरो बना वो पड़े तो अभ्यास कर वो जोई है अपने अपने अत्यर्थी चेति जवू जोई है रेरे जीव विचार ये मज सदा अन्यत्वदा भावना जारे जारे कोई वस्तू के व्यक्ति के कई बनाओ बने त्यारे विचार भूँ इतला मटे 301 जे पत्रांग छे आपने समतानी आराधना माटेना उत्तम चार सुत्रों जे पत्रांग 301 मा समतानो अभ्यास करवा माटेना चार अमुल्य सुत्रों जे पड़े वांची जवाना ना दे ये प्रयोग करवा माटे जे बोडे बोली जाए तो नहीं चाले इतला दी नहीं चाले आगलो श्लोक माँची ने आपने समाप्तियो साची दुरलंग्याद भवितम व्यता व्यतिकरान नश्टे प्रिये मानुशे यच्लो कहक्रियते तदत्रतमसे प्रारभ्यते नर्तनम सर्वम्नश्वरमे ववस्तु भुवने मत्वा महत्याधिया निर्धो उताखिल दुक्क संतति रहो दर्मसदा से व्यता अत्यार सुधिये आपने ये बुद्धु नी बात करी अन्य हावे बुद्धिमान निवाद करें जाए बढ़वान आचारी देव बुद्धु कोण के अत्यार सुधि बुद्धु हो तो तो वो बुद्धिमान कोण तो साहे बुद्धिमान इतले इंग्यागर साची बुद्धि वाळा बुद्धि शब्द नथी वाप्रो धी हवाप्रो छे धी सुबुद्धि जे बुद्धि नियाएने अनुसरे छे जे बुद्धि भगवाननी आग्नाने अनुसरे छे जे बुद्धि सत्पुरुष्णिं आग्नाने अनुसरे छे जे बुद्धी पाप्थी पाची फरे छे जे बुद्धी स्ववने पर्णू कल्यान करे छे घणी बुद्धी नी जरूर न थी सारी बुद्धी नी जरूर छे ये प्रकारे आपने आवतिकाले समझावशे के साचा बुद्धी मान कौन छे पड़ अत्यर एनू मत्र वांजन करीजिये क्यों आवशा माणे वांजन करवू हूँ क्या हूँ भोछू दर एक वसु भगवान नी वाणिया आपना माटे छे स्वाध्याइसे ने तोस्वणों अध्याइसे सर्व जीवणू क्ल्यांव यौ खियोख सर्वमाथ तूं आविएबगले ने बापा क्य बदाह कि गाही यूद्य方 भावना सारी है पहे पको मादे पहला आहिख नंए आपने भूली जैये पूताने गणयों एम ही कहा चे दुर्निवार दैवना प्रवाव थी कोई प्रीय मनुष्यनूमर्ण थाई तो अहीं शोक करवामा आवे चे अहीं यहां दुर्निवार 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 कौण जुवे नुद्ध्य कड़ा एवी जय छे कि जे पोता ना माटे गउण पड़े ने बिजावना माटे मूख्य पड़े तो अंधार में नुद्ध्य कर वुए के मरावन संसार माँ बधी वस्तुओ नाश्पा में छे एम उत्तम बुद्धि द्वारा जानी ने जो बुद्धि द्वारा न किदू कई द्वारा बुद्धि द्वारा एटले आचारी भगवाने जा समय सारों पड़ सू युक्ति मुख्य छे अने आनन गंजी महराजे पर्ण ओगणिसमा भगवान मां सू मती मुख्य छे कुब दिने मिठ्या मती अपर राधन जानी घर थी बाहर काड़ी संसार मां भरिवस्तों नार प्रभु एम उत्तम बुद्धि द्वारा जानी ने समस्त दुखोनी परंपरानों नाश करनार धर्मनू सदार आधन करो आपना जिवा थूडू चो करो प्रभु वर्ष मां 365 दिवस्त चेने एमां थी पहला पंदर दिवस्ती तो चालू करो कि वे पंदर दिवस्तों मारे धर्मज मुख्य धर्म एटले शांती समता साची समझन अने संत पुरुषोना समागमने भोद्ध्वारा शांती नो नुखो करो सत्यने जानवो एप्रमाने करवाने आपने भगवान शक्तिया पे बुद्धिया पे और आपने सोट अकाइमा प्रहत्न करिए ये भगवान प्रात्न करिए आपने सुख धामय अनन्त संत चहि दिन रात्र रहे तद ध्यान महि परशांती अनन्त सुधामय जे प्रानमो पदते वरते जयते प्रानमो पदते वरते जयते सदेगरो परमगरपालो प्रिलोक नार सहब संतन के ये आनन्त त्री सेकंड माउन आत्म अनुसंदा प्रमात्म स्मरण कि द्री आत्र झेंतना झाल शुर्ण झेंतना जड़िट झेंतल झेंतल तौ कि झेंतल है, सबस्टार झेंतल अलिए शुट साथ लें झाल जड़ाए।